Bobbin में धागा भरना। एक सिलाई मशीन की सुई में धागे ऊपर और नीचे से आकर मिलते हैं, जो सिलाई को मजबूती देते हैं। ऊपर वाला धागा एक धागे की रील से और नीचे वाला धागा एक बॉबिन से आता है। इस पाठ में हम एक बॉबिन में धागा भरना सीखेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप कर पाएँगे सिलाई मशीन के बॉबिन में धागा सही ढंग से भरना। आइए सबसे पहले उन औजारों एवं सामग्री से परिचित हो जाएँ, जिनकी ज़रूरत आपको एक बॉबिन में धागा भरने में पड़ेगी। आपको एक धागे की रील, एक छोटी कैंची और एक बॉबिन की आवश्यकता होगी। अब देखें कि एक बॉबिन में धागा कैसे भरा जाता है। चरण एक। बॉबिन को बॉबिन वाइंडर में धागा भरने के लिए डालें। बॉबिन को पकड़कर उस पर पाँच से दस बार धागा लपेटें ताकि एक बुनियादी परत बन जाए। बॉबिन को बॉबिन वाइंडर में डालते समय ध्यान रखें कि ये बाईं ओर से किया गया है और धागा ऊपर की ओर दिखता है। यदि आप बॉबिन को बॉबिन वाइंडर में किसी भी दूसरे तरीके से डालेंगे तो जो धागा आप उस पर हाथ से लपेट रहे हैं, वह भरते समय खुल जाएगा। इसके बाद आपको बॉबिन वाइंडर लिफ्टर को अपने दाहिने हाथ से नीचे खींचना है। चरण दो, थ्रेड गाइड में से धागा निकालें और स्पूल को स्पूल पिन पर रखें। अब आप धागा नीचे खींचकर मशीन की बेस लाइन पर स्थित बॉबिन थ्रेड गाइड के नीचे ला सकते हैं। धागा खींचें, उसे मशीन के ऊपर वाले थ्रेड गाइड से घुमाकर स्पूल को स्पूल पिन पर रखें। चरण तीन, मशीन के फ्लाईव्हील पर स्थित स्टॉप मोशन स्क्रू को ढीला करें। आपको एक साथ फ्लाईव्हील को ऊपर और स्क्रू को नीचे घुमाते हुए मशीन के फ्लाईव्हील पर स्थित स्टॉप मोशन स्क्रू को ढीला करना पड़ेगा। अगर आप एक साथ फ्लाईव्हील को ऊपर और स्क्रू को नीचे घुमाते हुए मशीन के फ्लाईव्हील पर स्थित स्टॉप मोशन स्क्रू को ढीला नहीं करेंगे तो वाइंडिंग करते हुए सुई हिल जाएगी और टूट सकती है।
चरण चार, Bobbin में साइड प्लेट से एक मिलीमीटर तक कम धागा भरें। फ्लाईव्हील को अपनी ओर धकेलें और मशीन को treadle द्वारा Bobbin वाइंडिंग लेवल, जो साइड प्लेट से एक मिलीमीटर तक कम है, पहुँचने तक गति दें। ध्यान देकर समान वाइंडिंग करें। अगर Bobbin की वाइंडिंग समान नहीं है तो सिलाई करते वक्त आप दिक्कत महसूस कर सकते हैं। चरण पाँच, Bobbin को Bobbin वाइंडर से निकाल लें। मशीन रोककर वाइंडर फ़िल्टर को खींचें। फिर Bobbin को Bobbin वाइंडर से बाहर निकालकर स्पूल से धागा काटें। चरण छः, स्टॉप मोशन स्क्रू कसें। अब आप एक साथ फ्लाईव्हील को नीचे करते और स्क्रू ऊपर घुमाते हुए स्टॉप मोशन स्क्रू कस सकते हैं। चरण सात, Bobbin को Bobbin केस में डालें। स्लाइड प्लेट खोलकर बाईं ओर के स्लाइडर को बाईं हाथ के पॉइंटर से खींचकर Bobbin केस मशीन से बाहर निकाल लें। Bobbin को Bobbin केस में डालें। धागा टेंशन स्प्रिंग के नीचे लाकर 10 सेंटीमीटर बाहर रखें। इसके साथ ही हम इस पाठ की समाप्ति पर आते हैं। चलिए याद करें हमने क्या सीखा। चरण एक, Bobbin को Bobbin वाइंडर में धागा भरने के लिए डालें। चरण दो, thread गाइड्स में धागा घुसाकर स्पूल को स्पूल पिन पर रखें। चरण तीन, मशीन के फ्लाईव्हील पर लगी स्टॉप मोशन स्क्रू को ढीला करें। चरण चार, Bobbin में साइड प्लेट से एक मिलीमीटर कम तक वाइंड करें। चरण पाँच, Bobbin को Bobbin वाइंडर से बाहर निकाल लें। चरण छः, स्टॉप मोशन स्क्रू कसें। चरण सात, Bobbin को Bobbin केस में डालें। अभी आपने सीखा कि एक Bobbin में धागा कैसे भरा जाता है। अगली कक्षा में हम यह सीखेंगे कि मशीन के ऊपरी भाग में धागा कैसे डाला जाता है।